इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन netanyahu कह रहे हैं कि आईडीएफ ने hezbollah प्रमुख hassan nasrallah के उत्तराधिकारी हाशिम सैफुद्दीन और उसके भी उत्तराधिकारी को बेरूत हमले में मार गिराया। netanyahu का दावा है कि hezbollah बेहद ही कमजोर पड़ गया है, लेकिन दक्षिणी lebanon से जो तस्वीरें सामने आ रही हैं वो इस बात की गवाही देती हैं कि नसरल्लाह के मारे जाने के बावजूद hezbollah के लड़ाके आईडीएफ के आगे हथियार डालने को तैयार नहीं है, बल्कि उल्टा अब वो दोगुनी ताकत के साथ इजरायली सेना के ऊपर हमले कर रहे हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं hezbollah के जवाबी हमलों की, जिनकी वजह से पूरे इजराइल में एक बेचैनी का माहौल बना हुआ है। और इसी कड़ी में अब hezbollah ने इजराइल के तटवर्तीय और आसपास के सेटलमेंट्स पर तीस मिनट के भीतर करीब एक सौ पांच रॉकेट आर्टिलरी गोले दागे हैं। खुद इजरायली न्यूज एजेंसी चैनल चौदह ने अपनी खबर में इस बात का उल्लेख किया है कि ये हमले hezbollah के डिप्टी चीफ नईम शेख के भाषण के दौरान हुए। यहां तक कि इजराइल के एयर डिफेंस सिस्टम भी hezbollah के रॉकेटों को इंटरसेप्ट करने में कामयाब नहीं हो पाए। चैनल चौदह के मुताबिक hezbollah के कई रॉकेट इजराइल की कई इमारतों पर जा गिरे, जिससे भारी नुकसान हुआ है। इन हमलों का सबसे ज्यादा असर किरियत मोत्सिकीन और किरियत याम सेटलमेंट में हुआ है। ये सभी इलाके उत्तरी हाइफा शहर के क्रेयत क्लस्टर का हिस्सा है। और बड़ी बात यह है कि इन हमलों की वजह से कई सेटलर्स को अस्पताल तक भेजना पड़ा। वहीं दूसरी तरफ hezbollah का इन हमलों को लेकर कहना है कि उसने हाइफा और क्रेयत शहर पर रॉकेटों का पूरा जत्था फायर किया है। वहीं इस हमले को लेकर हाइफा के मेयर योना याहाव का कहना है कि hezbollah का एक रॉकेट हाइफा की एक बिल्डिंग पर सीधे जा लगा, लेकिन सबसे बड़ा खतरा उन केमिकल प्लांट से है जिनको लेकर हाइफा के मेयर ने चिंता जाहिर की है। हाइफा के मेयर का कहना है कि इस इलाके में कई केमिकल प्लांट्स हैं जिन पर हमला होने से पूरे इलाके में तबाही आ जाएगी। हाइफा के मेयर याहाव का आरोप है कि सरकार इलाके के लोगों को सुरक्षा देने में नाकामयाब रही है। और तो और जब उन्होंने सरकार से केमिकल प्लांट हटाने की गुजारिश की तो उसका भी उन्हें कोई जवाब नहीं मिला। हाइफा के मेयर के मुताबिक उन्हें इलाके के लोगों को सुरक्षित करने के लिए और ज्यादा पैसों की जरूरत है, लेकिन अधिकारी इस मुद्दे पर ध्यान नहीं दे रहे।
आपको बता दें कि इजरायली सेना की कमांड ने किरियत अता, किरियत बिलिका, किरियत याम और किरियत मोत्सकीन के लिए बेहद ही सख्त दिशा निर्देश जारी किए हैं। सेना ने सख्त हिदायत दी है कि इन इलाकों में किसी भी सूरत में स्कूल न खोले जाएं, क्योंकि हाल ही में hezbollah के हमलों में इन स्कूलों पर सबसे ज्यादा खतरा बढ़ गया है। hezbollah के हमलों से मासूम बच्चों को बचाया जा सके, इसलिए सरकार ने स्कूल बंद करने के आदेश जारी किए हैं। लेकिन बड़ा सवाल अब यह उठता है कि आखिर hezbollah बार बार हाइफा को ही निशाना क्यों बना रहा है। तो आपको बता दें कि इजराइल के लिए हाइफा बेहद ही अहम है। साल उन्नीस सौ अड़तालीस के युद्ध में हाइफा पूरी जंग की धुरी था और बाईस अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में अरबों ने हाइफा को इजराइल के आगे सरेंडर कर दिया था। हाइफा इजराइल का प्रमुख बंदरगाह और औद्योगिक शहर है और इसका इजराइल की अर्थव्यवस्था में बेहद अहम योगदान भी है।